हेलो एवरीवन, हमारी तीन ऐप है। Bhushan Science प्लस पहली ऐप जिसमें हम मेडिकल, Pharmacy और Nursing के video lecture study material provide करते हैं। दूसरी हमारी ऐप है Bhushan Science नीट, जिसमें हम NEET related video lectures, live classes और स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं। और तीसरी हमारी ऐप है Bhushan Science एग्जाम, जिसमें हम वेरियस एग्जाम्स की टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करते हैं, including your pharmacy, nursing, medical, government, non government, each and every exam. Thank you.
इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं tyrosinemia की। tyrosinemia जो इसको रीजनर हैनहार्ट सिंड्रोम के नाम से भी जाना जाता है। ये डिजीज़ भी, ये डिसऑर्डर भी वही डिसऑर्डर है जिसमें फिनाइल एलानिन और tyrosine का मेटाबॉलिज्म प्रॉपरली नहीं हो पाता है। तो tyrosinemia क्यों हो रहा है? Due to the deficiency of enzyme tyrosine transaminase. Tyrosine transaminase enzymes की डेफिशिएंसी की वजह से tyrosinemia प्रोड्यूस हो रहा है। यहाँ पर एक्यूमुलेशन होने लगता है tyrosine का और दूसरे मेटाबोलाइट्स का। tyrosinemia जनरली 3 टाइप्स के हैं, tyrosinemia type 1, टाइप 2 और टाइप 3। टाइप 1 जो है सबसे सीवियर फॉर्म होता है, जिसको बच्चों के कुछ फ्यू मंथ्स के ही हुए रहते हैं इन्फेंट्स, तभी इनके साइन एंड सिम्टम्स दिखाई देने लगते हैं। इसमें जो अफेक्टेड इन्फेंट्स हैं वो फेल टू गेन वेट, उनका वेट गेन नहीं होता है इन्फेंट्स में। Yellowing of the skin and white of the eyes, cabbage like odour, cabbage के जैसा ओडर आ रहा है। इंक्रीज हो जा रही है टेंडेंसी टू ब्लीड, खासकर नोज ब्लीडिंग होने के चांसेस उसमें बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। Liver and kidney failure, softening and weakening of bones, abdominal pain, respiratory failure, ये tyrosinemia type 1 के कुछ साइन एंड सिम्टम हैं जो कि देखने को मिलते हैं और बहुत जल्दी ही पता चल जाते हैं, फ्यू मंथ्स में पता चल जाता है कि इन्फेंट में इस एंजाइम की कमी है, इसकी वजह से ये सारे प्रॉब्लम अराइज हो रहे हैं। tyrosinemia टाइप 2 ये अफेक्ट करता है आइज को, स्किन को एंड मेंटल डेवलपमेंट को। अगर tyrosinemia टाइप 3 है जो कि बहुत ही रेयरेस्ट फॉर्म है, तो इसमें पर्सन की इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी होती है, सीजर्स होने लग जाते हैं पर्सन को, loss of balance and coordination. Treatment low protein diet और ड्रग जैसे कि निटिसिनोन, इसके लिए एक ड्रग है, उसके साथ में लो प्रोटीन डाइट के साथ में ड्रग को कंबाइन करके दिया जाता है tyrosinemia में, क्योंकि ये थोड़ा सा सीवियर फॉर्म है, इसमें इन्फेंट के ग्रोथ में बहुत ज़्यादा असर दिखाई देता है। तो इस प्रॉब्लम को हम कह रहे हैं tyrosinemia, जो कि हो रही है deficiency of tyrosine transaminase enzyme की वजह से। तो tyrosine का प्रॉपरली मेटाबॉलिज्म नहीं हो पा रहा है, इसलिए वो एक्यूमुलेट होने लग रहा है बॉडी में।